नमस्कार दोस्तों, आज आपका इस चैनल में फिर से स्वागत है। आज हम बात करेंगे ठंडा और गर्म पानी या कोई और चीज़ें जो दांतों को लगती हैं उसके बारे में। हम बताएंगे कि ऐसा क्यों होता है और इससे बचने के लिए क्या घरेलू उपचार होते हैं। अगर दांतों में ठंडा गर्म लगता है तो ये हो सकता है, सामान्यतः ये समस्या होती है कि दांतों की जो ऊपरी परत होती है, जो कि ठंडा और गर्म पानी लगने का जो कारण सबसे बड़ा होता है, वह दांतों की ऊपरी कोटिंग यानी जो प्रोटेक्टिव कोटिंग होती है उसका हट जाना या उसका कमज़ोर हो जाना। इस कोटिंग को सामान्यतया डॉक्टर्स इनेमल कहते हैं। इनेमल दांतों के लिए सिक्योरिटी का काम करता है। यह बाहर की चीज़ों को अंदर नसों में जाने से रोकता है। तो यदि आप बहुत तेज़ी से ब्रश करते हैं या कुछ ऐसी दांतों के साथ चीज़ें करते हैं जो दांतों के इनेमल को डैमेज करता है, तो ऐसी समस्या हो जाती है। दांतों का संवेदनशील बना रहना महीने भर से सालों या बहुत दिनों तक चल सकता है और यदि इनका समय पर इलाज नहीं किया गया तो ये समस्या परमानेंट भी हो जाती है और ये किसी प्रकार से ठीक नहीं होता है। इस कोटिंग का डैमेज होना बैक्टीरिया होने का कारण होता है। बैक्टीरिया पनप जाते हैं मुंह में, इसकी वजह से आपके दांत कमज़ोर पड़ जाते हैं और चूंकि अंदर की नसें बाहरी इन्वायरमेंट को टच करने लगती हैं, तो इसलिए हमको ठंडा गर्म की सनसनाहट या झंझनाहट जैसी महसूस होती है। अब हम बात करेंगे कि इससे कैसे बचें और क्या घरेलू नुस्खे आप अपना सकते हैं। सबसे पहली बात हम ये कहेंगे कि आपको कम से कम दिन में दो बार टूथब्रश ज़रूर करना चाहिए और टूथब्रश करते समय अपने दांतों में बहुत ज़्यादा दबाव नहीं डालना चाहिए। और यदि आपके दांतों में ठंडा गर्म लगने लगा है, यानी आपके दांत सेंसिटिव हो चुके हैं, तो इसके लिए आपको बाज़ार में कुछ स्पेशल टाइप के टूथपेस्ट आते हैं, उनको आप करें। सामान्यतया जो दांतों को सफ़ेद बनाने वाले टूथपेस्ट होते हैं उनका इस्तेमाल ना करें, क्योंकि ये सामान्य टूथपेस्ट दांतों को ब्रिटल बनाते हैं, यानी थोड़ा सा सख्त बना देते हैं, जिससे परेशानी हो सकती है।
साथ ही मुंह की सफाई का आपको ध्यान रखना होगा। जैसा कि आपको हमने अभी बताया कि आपको दिन में कम से कम दो बार, यानी एक बार सुबह और एक बार शाम को ब्रश करने की ज़रूरत होगी। इसके लिए आप नियमित रूप से ऐसा करें तो आपको फ़ायदा मिलेगा। साथ ही एक उपचार हम बताएंगे, जैसे पहले दादी नानी नुस्खे में बताती थीं कि आप नमक और पानी को मिलाकर कुल्ला करें, गार्गल करें तो इससे फ़ायदा मिलता है। तो इससे गम्स मजबूत होते हैं और दांतों में फ़ायदा मिलता है। आप अपने ब्रश को भी चेक कर लें, कभी भी हार्ड ब्रश का इस्तेमाल नहीं करना है। जब भी ब्रश लिया जाता है तो उसमें एक लेटर लिखा होता है कि ये हार्ड है कि मीडियम है कि सॉफ्ट है कि वेरी सॉफ्ट है। तो आप वेरी सॉफ्ट या सॉफ्ट ब्रश का ही इस्तेमाल करें, इससे आपके दांतों की इनेमल को प्रोटेक्ट होने में मदद मिलेगी। साथ ही एक आप माउथवॉश, फ्लोराइड का माउथवॉश भी इस्तेमाल करें, जिससे यदि आपके मुंह में किसी प्रकार के बैक्टीरिया हैं, कोई सड़न है, तो वो इस तरह की चीज़ों से वो आपको बचाता है। सेंसिटिविटी से बचना है तो आपको जो सेंसिटिविटी करने वाले पदार्थ हैं उनको खाने से जितना हो सके आपको बचना है। जैसे आप बहुत ज़्यादा ठंडा या बहुत ज़्यादा गर्म नहीं खाएं, साथ ही वो चीज़ें ना खाएं जिसमें शुगर की मात्रा ज़्यादा होती है, क्योंकि शुगर ज़्यादा खाने से दांतों का डीके यानी क्षय बहुत तेज़ी से होता है। तो ये आपको पहचान करनी है किन में चीनी ज़्यादा होती है, तो उन पदार्थों से आप दूर रहें। आप जैसे कोका कोला या ऐसे कोल्ड ड्रिंक जैसी चीज़ें हैं या कार्बोनेटेड ड्रिंक्स हैं दूसरे, उनसे भी आपको दूर रहना है। आप सिरके और रेड वाइन जैसी चीज़ों का, आइसक्रीम का भी सेवन ना ही करें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि ये आपके दांतों को नुकसान पहुंचाते हैं। आपकी सेंसिटिविटी हो जाने पर एक बहुत पुराना नुस्खा जो अपनाया जाता था घरों में, उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ, जिसमें आपको चाहिए सरसों का तेल और सेंधा नमक। इसके लिए आप एक चम्मच सरसों का तेल ले लें और उसमें थोड़ा सा सेंधा नमक, लगभग एक चम्मच के बराबर ही इसको भी ले लें और इन दोनों को अच्छी तरह से मिला लें और मिलाकर आप इसको अपने दांतों को यानी मसूढ़ों को मसूढ़ों को धीरे धीरे करके मालिश करें। अगर सेंधा नमक नहीं मिले तो आप सामान्य नमक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस प्रकार आपके दांत धीरे धीरे इस सेंसिटिविटी से मुक्त हो जाएंगे और आपको इसकी समस्या नहीं रहेगी। तो आपने जाना कि दांतों की सेंसिटिविटी हो जाने से ठंडा गर्म लगता है और ठंडा गर्म लगने पर या सेंसिटिविटी होने पर इससे कैसे बचा जाए और इसका उपचार कैसे किया जाए। अगर आपको ये चीज़ें पसंद आई हों तो आप इसको इस्तेमाल करें और इस वीडियो को भी लाइक और शेयर करें, दूसरों को पहुंचाएं, जिससे दूसरे लोग भी इससे लाभान्वित हों। धन्यवाद।